पर्म शांती देखो एनलेटमेंट की तारिक भी फिक्स नहीं होती है हमें अपनी तरीके से पूरा आपनास्वा परिवर्थन करना चाहिए हमारा एक पुर्शार्थ है अपने आपको बदलने के लिए अपने मन को अपनी बुद्धी को और अपने संस्कारों को बदलने का परिवर्थन को में करना चाहिए एल्लैटमेंट की सही परिबासा तो अभी तक किसी को पता ही नहीं है कि वो क्या होता है जिए है कि आत्म ग्यान आजाए और सुरुस्टी से हम निकलने का रास्ता ढूंड ले और उस पर चल पड़े इसी को एनलेटमेंट कहेंगे पर उसक कि डीपर व्याख्या तो बहुत अलग है कि हम अपने पूरिजनल स्वरूप को धारन करें अपनी मूल स्वरूप तक पहुंचे क्योंकि साकारी मनुष्य स्वरूप हमारा है उससे पहले क्या इस बोडी का जब जन्म हुआ उससे पहले तो आत्मा थी आत्मा ने अनेको जन्म लिये लेकिन उससे पहले क्या बापुजी ने जैसे का एक सोठावे करोड साल से तुम धर्ति पे जीवन गुरुति में आई हुई हो और बेहत की आत्मा है जो हैं वो 5000 साल से धर्ति पे आई हुई है तो इन से पहले क्या था तो हमें यह समझना होगा कि हम निराकारी से आकारी आकारी से साकारी क्यों कैसे कब बने उसका पूरा नहीं पूर्ण से जानना होगा तभी हम रियल वो एनलाइटमेंट की अवस्ता तक पहुंच पाएंगे क्योंकि कई लोग मानता है कि साकार में ही आत्मग्यान हो गया तो हमारा एनलाइटमेंट हो गया लेकिन इस धर्ति लोग में तो एनलाइटमेंट कभी किसी का परमपिता या फाइनल ओथोरिटी के अंदर हम समाएंगे तब हमारा ये ज्रामा पूरा होगा हमारी जॉब ड्यूटी तब पूरी होगी तब तक तो इनसान को कर्म करना ही है चाहे वो उर्ट्वी पर रहके करें चाहे वो आकारी दुनिया में रहें चाहे वो निराकारी में रहें क्योंकि दुनिया तो वहां पर भी है यहां पर भी है और परमदाम में भी है लेकिन सब ने दर्ति लोग में फसा के रखा है तो यहां से निकलना वहां तक पहुंचने की जो जर्नी है वही रियल में एन्लैक्मेंट की जर्नी है और उस जर्नी में कौन पहले बहुत इंपर्टन्ट है। इस दुनिया की तमाम आत्मा है तो वहां तक नहीं पहुँच पाएगी, यह भी फिक्स है। जो जीव है वो जीवात्मा है वो कभी भी ज्यान नहीं समझ पाएंगे। क्योंकि उनकी आत्मा का वो पार्ट भी नहीं है, उनका रेकोर्ड भी नहीं उनकी आत्मा की वो शक्ति भी नहीं है इनको समझने की, जिस प्रकार जीवात्मा को कुट्टे को मिठा के बहांस के आगे बागवत करो, तो उसके अंदर परमात्मा ने वो ग्यान के सेल नहीं डाने, तो इसलिए वो लिमिटेड बुद्धी के साथ है, इसी तरह इस धरतिलो के मनुश्य भी लिमिटेड बुद्धी के साथ ही आये हैं, लिमिटेड बुद्धी के साथ ही जाएंगे, अगर उनको अच्छा गुरु मिल जाए, अगर उसके जीवन का लक्स बदल जाए, अगर वो अपने जीवन के लक्स खुद बदल ले, और अपनी चाहाद धरती लो पाए और अगर स्वव परिवर्तन कर पाए तो एनलैट्मेंट करना बहुत आसान होगा लेकिन इस कोलियूग के अंदर जो है वहां तक की जो प्रोसेस वहां तक पहुंचना एक आम इंसान के लिए तो नामुकिन जैसा बन चुका है तो खेर सबकी आत्मा की अपनी अपनी ज ग्यान पूरा करने में कौन कितना समय लगाता है वो बहुत इंपोर्टन है बापुजी ने जैसे कहां अट गंटे ग्यान योग आट गंटे जॉब द्यूटी नौकरी आट गंटे आराम तो इस प्रकार ज्यादा से ज्यादा समय अगर हम इस कारिया में लगाए तो परमसत्य तक नहीं पहुंच पाता परमसत्य में नहीं लगता तो खेर प्रिफिक्स तो दूर फिक्स करना भी मुश्किल है प्रिफिक्स तो बाद में होगा लेकिन अगर आत्मा चाहे तो आज अभी ये डिसीजन ले ले और उस डिसीजन पर कायम हो जाए तो जरूर से ही ही वो सकता है जिस प्रकार उस वीडियो में कहा था कि फ्री इविल मनुझा के पास अभी नहीं है उसके पास कुछ चॉइस हैं उस चॉइस में से वो एक ऐसी चॉइस पसंद कर सकता है जो उसके लिए बिस्ट है क्योंकि free will के उपर किसी और की will चल रही है तो केर हम तो यहीं मानेंगे कि हमारी free will के उपर परमात्मा की will चल रही है और वो जीज दिन वो चाहेगा उस दिन तो हो ही जाएगा केर हमें अपना पुर्शाद करना है और enlightenment भी जुरूर से possible है अगर आत्मा चाहें तो जुरूर से सीवत्व की प्राप्ति कर सकती है बेहत की परमा शांती परम शांती अनन्त बाय चिपनेट वेंटी हिंदी वीडियो आडियो विन्नारू अनन्त बाय चिपतो वन्नारू अनलेटमेंट योका विदानमू एंटी यहनी एनलेट्मेंट अंटे गिनानो दयम आवटम। दिनी युक्का विदानमेंटी अनी प्रेश्ण वेश्थे एनलेट्मेंटु इप्पुड वोत्तुंदी एविदंगा वोत्तुंदी अनेट्वन टाइम कानी पद्धती गानी एवरकी फिक्साई लेदु। एनलेट्मेंट युक्का परिभाषा एवरकी सरिग्गा अर्धन कावटन लेदु। यवरु चेपलेक पूतु उन्नारु। जेसी दानितो तम मोलिस्वरूपमनेकु चेरुको वाली। इप्पडु साकार मनुषरूपनलो उन्नाम मनम्, इन्तक्रितम एकड़ उन्नाम, यला उन्नाम, एरूपनलो उन्नाम, अने इदि तिल्ष्को वाली। आत्मगा उन्नाम, तरुवाता आकारी रूपनलो नू, मल्ला साकार रूपनलो की उच्च्यामु। अनेक जन्मलु कोडा, अनेक कोंतमंदी तीशकोनी उन्डवच्चु। बापुजी चेप्पिना, प्रकारं, नूट्र तुम्बयम्दी कोटल सम्वत्च्याला नुण्डी, जन्नुमर्ण चक्रनलो की उच्चिन वाल्लु, इबूमीदा कोडा उन्नारु। बेहद्ध आत्मलु, अइते, 5 वेल समत्राला नुण्डे, बूम्मेदकी साका रोपनलो उच्ची, जन्नुमर्ण चक्रनलो की वच्चारु, अनि बापुजी अन्नारु। मनम् निराकारी, आकारी, साकारी गा, इंदुकु यला वच्चामों तेल्सकोन्न विधाउन्नी, पट्टि, देन्यक पूर्ती, और रहस्यान्ने गरहिंचिन अप्पिडु, मनम् रियलगा एनलेट्मेंट स्टेजिकी चेरकोगलु ताम। कोंत मंदी अनुकुण्टों उन्टारु, मनुष जन्मलों आत्मा ग्नानों पोन्दटन तोटे एनलेट्मेंट आइपोत्तु उन्दी अनि, कानि इबूम पैकी उन्नेट्वेंटि वच्चिनेट्वेंटि वाल्ल अंदरु कोडा, अन्तत त्वरगा एनलेट्मेंट 56 अने 5 चपले, काबट्टी, एदेएते मनम इपडु मनम विन्टू उन्नामू, आत्मा प्रयानम चेस्तु ने उन्टू उन्दी, फैनल अधार्टी, ऐन परब्रम्म परमेशडु, लोपलकी इमिडि पोट्टमें, मनम इड्रामान उन्डी, पूर्तिगा वैधुलिगि न आकरी रूपनलो, उन्टू वैना चैयाल सिंदे, एंदु कंटे, प्रपंच मनेधी, केवलं, इककडे कादु, निराकरी रूप्रपंचनलो, परंधहमनलोनू प्रपंच उंदी, आकरी प्रपंचनलो, कोड, स्रुष्टियनेधी, उंदी, मरी, आत्मलंदरु, वरि कर्मल क ताताल, करणम् वल्ले, इवन्नी कोडा मनम् इकड़ अनुवविस्तों उन्ना अंटि मानवलु साकार प्रपण्चनलों इरुक्कु पोई उन्नारू इक नुण्डी बैट पडि अकड़की चेरु कोवटं अने दी पुर्षाद्धं द्वाराने जरूत उन्दी एल्लाइट्मेंटलों जर्णी चेयाल सिंदे उन्दी ए जर्णीलों एवर मुंदुक्वेल्तारू अने दे यवर चेरुकुण्टारू अने दे मुख्यमेन विश्यम इप्रपण्चनलों उन्ना साधान मेनेट्वेंटे आत्मलु मामुलूगा अन्त दूर प्रयानों चेयेटं अने दी कस्टों अन्टे इप्रम्माहंडरलों उन्ना जीवात्मलु यवरेन सरे गिनानुम अर्दन चेश्कोले कुण्डा साधानंगा उन्टे वाल्डू वेलटं कस्टों बेहदु कड़ला पवरु गिनानमियक्क रिकोर्डिंग वारी लोपले उन्टदु इन्ता हैस्ट गिनानाने कोड़ा अर्दन चेश्कोलेरु वारिके चेश्कोने शेक्ती कोड़ा लेदु चूडेंडी एन्ता दुन्न पूत्तिलांटी जिन्तू उलकी भागोतों चेप्पनांत मात्राना वालु मारतार अने सामित कोड़ा उन्दिकदा वारिके अर्दमु कादु अन्टे इकड़नेट्ट्वेंटी मानवलु अल्प बुद्धुलु साधानंगा इब्रम्हानमेका रचन कावट्टी लिमिट्टेड़ वळ बुद्धी उन्तोंडी अन्त वरिके वर अर्दन चेसकोगलरु अलागे हद्धु बुद्धी उन्न कारणंवल्ला वाल्डु अन्त दूरमयंक प्रयाणंँ चेयलेरु वकवेला सरे नेट्वेंटी गुरुवु लविस्ते वारकी गिनानो दयम् आयते जीवित लक्षे अन्नी पोंदिते इबूलोकन नोंडी पैकि वेल्लाली अनेट्वेंटी साधन चेस्ते वारु मन बुद्धी सम्सकाराने परिवर्थन चेसकोंटु स्वापरिवत्तन आयते एनलेट्मेंटु कागलुगुतार विश्व परिवत्तना कारेक्रमां कोडा चेयलुगुतारु इप्पडु मनं प्रस्तुतं कलियुगनलों उन्ना मानोलु वीट अन्नीट नीगोड दाटु कोनी उर्थव लोक प्रयाणं चेयाली अंटे कस्चत्रमैन दे अंदरीकु इजीवितां योक काहानी अनेदु उक्को कळके उक्कोरकंगा उन्टुंदी यवर अन्त टाइमु विश्व परिवतना कारेक्कमरमन केच्चिस्तू उन्टारु अन्तगा एनलेट्मेंट आउत्वू उन्टारु पुर्शाद्धमनकु टाइम केटा इस्तू उन्टारु यवर अन्तगा दानिवट्टे वार्योक स्थितिगतलु उन्टै बापुजी एते निरंतर योगम आनन्तारु सरे आध्यात्मिक मार्गनलो 24 गंटल्नी 90 गंटलु निद्र 90 गंटलु योगमु 90 गंटलु कारव्यवहारमु चेमनी कूडा चपटन जरीइंदी यक्कूल यक्कूगा टाइमनु विश्व सेव कोसं विश्व कल्यान कोसों कुपयोगिस्त्तु उन्टारु बगवं तुड़ुपैन मनसु लग्नन चेटम अने दी असाध्यंगा ने उन्दी इलांटी वाता वरन्णं तयारै यंदी भूम्मिद गिनानों विनी परमसत्यं वरुकु चेरुकुने दी इंके इन्दी एमिटी उक्कोंच समय अनि फिक्सेस कोटं कोडा चाला कस्टंगा उन्दी कानी आत्मलु अनुकुण्टे उक्क दुरुड नेन्नैयों तीस कोण्टे तपकोंडा साधियंच गनुगुतारु इपडु वाला फ्री विल्ल वारु उपयय गिन्चुको वाली कानी मानमुलु पयना वेरे वाले एक फ्री विल्ल नडुस्तु ओंदी दीनि मीरु चेंच चेसकोनी मी कोसं एदि बेस्टो चूसकोनी पुरुषाद्धां कोसं साधन चेस्तु ओंटे मीरी एदेन साधिन्च गलरु दीनि कंटे इंक एवरु मरी मीरु फ्री विल्ल एवरी वलेर कदा मीरी ए रोजु अनकोंटे अधोर अधे रोजु मीरु दुरुड विश्वासों दुरुड निश्यमों निन्ना यं तीसकोनी मीरु फ्री विल्ल नी उपयोगिन्चुकोनी यवरिक वारे दिनिकोसम पुर्षाद्धन चेयाली एनलेट्मेंट कोड़ा अपड़ पाजबुल अवतो उन्टोंदी तपक कुंदा उस्युवत्वान्नी पोंदगलरू आत्मासो परमात्मगा परमपरम परमात्मगा कागलरू कपट्टी एनलेट्मेंट कोरिंची कस्ट पड़ाल सिनना अवस्रम लेदू पुर्षाद्धन चेसकोंटू वेल्तू उन्टे एदो उक समयनलो आत्मको ग्नानो दयम उत्तुंदी आत्मा अन्नेट्मोंची बैट पड़गलू उत्तू उन्टुंदी अच्छा परमशांती धन्यवादालू नमस्ते